जहें दोस्तों बंदे मातर भारत की कल अफगानिस्तान पे जो जीत हुई है वो जीत का अंतर 66 रनों का था मतलब ये जीत अच्छी कही जा सकती है और जिस तरह से भारती बैट्समैन खेले वो और भी उंदा था मतलब 140 रनों की ओपनिंग साज़ेदारी कुछ कहती है और उस सभी चीज़ें भारत के हक में जाते हुई दिख रहे हैं लेकिन इसके बाद भी भारत के सेमिफाइनल में पहुंचने की उमीदें कम क्यों है सभी लोग तो कह रहे थे कि अफगानिस्तान को अच्छे इंतर से हरा और आप सेमिफानल की बर्त जो है आप पकी कर लोगे तो तो नेट रन रिट के मामले में वो सेफ साइड में पहुंच चुका होता जो कि वो इस कंडिशन में भी नहीं पहुंचा है उसका पॉजिटिव में जरूर आ गया है पॉइंट सेवन के समतिंग उसका नेट रन रिट हो गया है लेकिन हाँ अभी भी वह उतनी बहतर पीदे हैं वो कम क्योंख लेएं भारत के जांए वाले मुकाबले हैं वो दो टीमों से एक है नामी बहुत हैं वाले हैं वह उल्हिक्रीन को अगे खैला is तो इनको दिक्कत हो सकती है मतलब अगर हम बात करें तो भारती टिम को अपने आगे आने वाले दोनों बचे हुए मुकाबलों को मतलब नामी भी है और स्काटलेंट से जो इनकी मैच होने है उनको इनके खिलाफ 80 रनों से जादा केंदर सा जीत हासिल करनी होगी मतलब जो अफगानिस्तान के खिलाफ 99 थी वो अब 80 हो गई है भारत की जीत से लेकिन काम नहीं बनेगा मतलब अगर इंडिया अगले दो मैच जीत भी जाता है तो भी इंडिया का रास्ता साफ नहीं है यहीं पर सबसब भी ट्रिके कंडिशन आ जाती है कि अब भारत को यह उमीद करनी होगी मतलब की न्यूजरेंड जो है वो अफगानिस्तान से कम से कम 53 रनों से हार जा मतलब अफगानिस्तान के ऊपर भारत की सेमफानल की उमीद है ठीकी होई है अगर वो ऐसा कर देते हैं तो अव्यसी बात है इंडिया का सेमफानल में पहुचने का जो रस्ता है वो काफियत तक साफ हो जाएगा लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो भारती टीम के लिए अभी भी चिंता के बादल मौजूद है जैसा प्रदाशान ने पहले दो मैचों में किया था उसको देखते हुए वैसे भी यह लग रहा था कि टीम सेमफानल के लिए कौलिफाई नहीं कर पाएगी लेकिन कल के मैच में जैसा ये लोग खेले भी यार अब हार गाये हो तो हम आपको बुरा भला हो लेगे नहीं दिक्कत लोगों को यह हो रही कि इनको इंटेंट नहीं दिखा था वो एटिट्यूड नहीं दिखा था जो दिखेना चाहिए था एक वर्ल्ड कप के मैच में और बस वही कारण मना है भारत की इस प्रदर्शन का भाई कल के मैच में देखिए ऐसा नहीं कि अफगानिस्तान अब कमजोर टीमों में आती है अफगानिस्तान में भी काफी अच्छे खिलाणी मौजूद है जो उनका ओपनर था जजारी मतलब उसका चक्का देखा था जो उसने बूमरा की बॉल में मार रहा था इन स्विंगिंग यॉर्कर के उपस ने टुक कर एक फ्लिक किया और छेरन मतलब ये टीम जीतने का माददा रखती है और आई 144 रन बना के हा रहे हैं ये लोग तो ऐसा भी नहीं है कि टीम इंडिया ने बहुत अच्छी बॉलिंग करते हुए इनको एक्टम समेट के रख दिया तो ऐसा नहीं कि अफगानिस्तान कमजोर टीम थी तो अफगानिस्तान से जीत गए हैं हम लोग बहुत अच्छी बात है लेकिन आने वाले दो मैचों के अलावा आप ये भी उमीद करनी होगी कि अफगानिस्तान जो है वो न्यूजिलेंड को हरा दे तब कुछ बात बनेगी वरना भारत का सफर अभी भी खतम ही है आपके आगे सोचना इस बारे मुझे कमेंट करके जरू बताएएगा मेरे सुडियों फिलालतना ही जै हिन जै भारत एंड हाँ हैपी दीपा वाली पटा के फोने और सुरक्षित तरीके से फोने जिससे केसी को नुकसान भी ना हो जै हिन जै भारत